हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। आज देखिए मैं शाम को अपने गार्डन में गई हूँ और थोड़ा बहुत ही गार्डन का काम मैंने किया है, बहुत ज़्यादा नहीं किया है। मॉर्निंग में मैं गई थी, बस पानी दे के चली आई, क्योंकि अगर मॉर्निंग में आप पानी नहीं देंगे तो सारे प्लांट्स मुरझा जाएँगे, ख़राब हो जाएँगे फ्रेंड्स। और ये देखिए क्लस्टर बीन्स कहाँ चढ़ा जा रहा है, बिल्कुल मतलब पिलर्स को पकड़ के ऊपर तक चला जा रहा है। बोगनविलिया का फ्लावर बहुत ही सुंदर लग रहा था, कलर कितना सुंदर लग रहा है और इसका कलर चेंज हो जाता है। मेरे पास तीन चार कलर्स के बोगनविलिया हैं और इस बार मैंने इसकी रिपोर्टिंग की थी ना, तो इसलिए बहुत सुंदर फूल खिल रहा है इसमें। और ये देखिए घास कितनी ज़्यादा निकल आई है मूली में, तो मैंने जहाँ तक हो सका थोड़े बहुत मैंने निकाले हैं। शाम को मैं गई थी तो ये छोटे मोटे बहुत सारे मतलब काम किए हैं, तो इस तरह से मैंने कुछ कुछ भी घास भी निकाल दिया है। कुछ दिनों में मैं इसकी मतलब एक दो दिन में निराई गुड़ाई भी करूँगी, मुझे जैसा समय मिलेगा मैं आपको दिखाऊँगी कैसे इसकी थोड़ी सी इसको मिट्टी भी चढ़ाएँगे ना तो अच्छे से ये और अच्छे से ग्रो होगा। फिर फर्टिलाइज़र भी थोड़ा बहुत मैं दूँगी, अभी तो प्लांट्स छोटे हैं। और ये देखिए चुकंदर भी एक साथ मैंने लगा दिया था, कुछ सीड डाल दिया था और कुछ दूर दूर हैं, तो जो एक साथ डाले हैं ना उसको भी मैं ट्रांसप्लांट कर दूँगी दूसरी जगह। अब धीरे धीरे, क्योंकि मैं ही अकेली gardening करने वाली हूँ घर में, मुझे ही करना है, क्योंकि मेरा शौक़ है तो मैं ही देखभाल करती हूँ इसकी। जो भी मुझे समय मिलता है मैं अपना गार्डन का वर्क करती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि घर को भी देखना है और घर के साथ साथ आपको अपने गार्डन को भी देखना है। तो ये देखिए प्याज और लहसुन भी अच्छे से जर्मिनेट हो गए हैं। बहुत सारे फ्रेंड्स पूछते हैं कि आपका गार्डन इतना हरा भरा कैसे। फ्रेंड्स गार्डन में मतलब गार्डन हरा भरा रखने के लिए आपको गार्डन में टाइम भी देना होगा, बच्चों की तरह टाइम देना पड़ता है इसमें, तब इतने हरे भरे प्लांट्स रहते हैं। डेली आपको गार्डन में एक दो घंटे समय आपको देना ही देना है। मुझे पसंद है gardening, इसलिए किसी तरह मैं अपना समय तो निकाल ही लेती हूँ gardening करने के लिए। तो ये देखिए करेले कितने बढ़िया लगे हैं। करेले घर में मुझे और मेरी सासू माँ को बहुत पसंद है, बाकी लोग नहीं खाते हैं करेले। मुझे तो हर तरह के करेले पसंद है। किसको किसको करेले खाना पसंद है ज़रूर कमेंट्स करें फ्रेंड्स। तो इस तरह से ये देखिए धनिया वगैरह बहुत अच्छे से एक हफ्ते में ही जर्मिनेट हो गई है फ्रेंड्स। इसमें बहुत सारे छोटे छोटे घास निकल आए हैं, तो इसको भी मैंने इसमें भी हटाया। देखिए बीन्स भी अच्छे से जर्मिनेट हो गई, जो मैंने बाद में लगाई वो भी जर्मिनेट हो रही है सीड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैंने सोचा थोड़ा सा ना जो मेरी दूसरी ट्रे है कल मैंने इसको भरी थी, तो उसमें आ, सोचा कि मेरा आ, जो पौधा है कद्दू का उसको लगा देती हूँ। कंडीशन अच्छी तो नहीं है, फिर भी ट्राई करने में कुछ नहीं जाता है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको भी लगा दिया है। दो प्लांट्स थे, तीन प्लांट्स थे, एक ख़राब हो गया था। इस समय कुछ वायरस का अटैक हो गया मेरे प्लांट्स में, जो मैंने सीडलिंग डाली थी वो भी ख़राब हो गई। दोबारा मैंने डाली है, देखती हूँ, नहीं तो मैं पौधे ला ला के लगा दूँगी, क्योंकि मुझे तो लगाने ही प्लांट्स हैं, चाहे जिस तरह से मैं लगाऊँ, चाहे पौधे ला के लगाऊँ, चाहे सीड डाल के लगाऊँ। तो ये देखिए इस तरह से दोनों कद्दू के पौधों को लगा दिया, बच गए तो अच्छी बात है। इसके अलावा काफ़ी बड़ा ये ट्रे है, तो इसमें मैंने कुछ मूली के सीड वगैरह भी डाल दिए हैं, साथ साथ में ये भी ग्रो हो जाएगा।
इस तरह से एक एक दो दो दाने मतलब तीन तीन चार चार इंच की दूरी पे मैंने डाल दिया है। अगर कुछ पास पास भी हो जाएगा तो बाद में मैं हटा दूँगी, नहीं तो उसमें निकाल के उसका साग वगैरह बन जाएगा। सीज़न में मूली का साग वगैरह काफ़ी टेस्टी होता है खाने में। तो इस तरह से आज मैंने मूली भी थोड़ा सा लगा दिया है इस ट्रे में। अभी मेरी गाजर जर्मिनेट नहीं हुई है फ्रेंड्स, देखते हैं कितने दिन में जर्मिनेट हुई होती है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसके अलावा जो मेरी ट्रे खाली थी ना, सब में मिट्टी भर गई है, खाद मिला दिया गया है। अब इसमें मैं गोभी लगाऊँगी और देखती हूँ क्या क्या किसमें लगाना है। तो यही फ्रेंड्स मेरा छोटा सा गार्डन है, आप लोगों को कैसा लगता है ज़रूर कमेंट्स करें। इसमें से मैंने ये देखिए फ्रेंड्स, यही सब है बस। आपको कैसा लगता है ज़रूर कमेंट्स किया करें फ्रेंड्स। आप लोग भी ज़रूर gardening करें। देखिए आज मौसम कैसा हो रहा है, कुछ कुछ बादल आ रहे थे, पता नहीं बारिश तो नहीं होगी, मुझे पता नहीं है बारिश होगी कि नहीं होगी। तो फ्रेंड्स यही मेरा गार्डन है, बस विंटर्स की प्रिपरेशन चल रही है, धीरे धीरे चल रही है, कुछ कुछ मैं लगा रही हूँ। तो बस ओके।